नमस्कार, ओम शांति। आज हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं एक नया कार्यक्रम जिसका नाम है बातें हमारे काम की। बातें बहुत सारी होती है, आपस में चिट-चैट करते हैं, फैमिली में, दोस्तों में, कॉलेज में, कहीं कॉफ़ी कैफ़े होता है वहाँ पर जाके बातें करते हैं। लेकिन कौन सी बातें हमारे जीवन में महत्वपूर्ण होती है ये जानने के लिए बहुत ही एक विचार करना पड़ता है कि ये जीवन में मेरे कितना लेके आती है। खैर छोड़िए, आज हम बात करते हैं, हमारे इस कार्यक्रम में पधारे हुए हैं जैमिनी जी, जो आपने शायद सुना होगा, आपको लग रहा होगा हाँ मैंने ये नाम सुना हुआ है। यस, आप सही सोच रहे हैं, हम ब्रह्मा कुमारी जैमिनी जी जो लंदन में काफ़ी समय से bk मतलब brahmakumaris के साथ अपना प्रतिनिधित्व निभाती आ रही है। उनके बारे में थोड़ी सी मैं आपको डिटेल बता देती हूँ। वो पिछले 40 वर्षों से एक छात्र और शिक्षक के रूप में अपना brahmakumaris के साथ एक अनुभव करती आ रही हैं। साथ ही साथ आदर्शों के प्रति उनके समर्पण के कारण उनका जीवन सादगी भरा है। जब हम आपको दिखाएंगे तो ऑब्वियसली आपको लगेगा कि हाँ ये कुछ जीवन है। एक प्रतिभाशाली और प्रेरक वक्ता के रूप में उन्होंने कंपनी में कुछ समय तक कार्य भी किया है। उन्होंने कई देशों में brahmakumaris का कुछ संदेश भी पहुंचाया है। वो बहुत ही मुख्य बात होती है। आगे है, मैं आपको एक और बात बता देती हूँ। उसके साथ साथ 2007 में लंदन कमेटी में जैमिनी जी ने दिवाली पर bk संगठन के प्रतिनिधि रहे, जो लंदन ब्रिटेन में स्थित 12 हिंदू संगठनों से बना हुआ था। साथ ही साथ जैमिनी जी लंदन में सामुदायिक परियोजनाओं में समन्वय में मदद करती आ रही हैं। उनका एक मैसेज है आप लोगों के लिए, उनसे भी हम उसके बारे में चिट चैट करेंगे, मतलब बातें करेंगे। मैं कभी भी अपने आप को भगवान या अन्य में आशा नहीं छोड़ती हूँ। क्या आपका क्या कहना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। हम सभी के जीवन में एक अद्वितीय भूमिका रही है, वो हम कैसे निभाते आ रहे हैं। रहस्य बात इस प्रकार से है कि हमें वो अपना जीवन सरल तरीके से निभाना है। अंत में उनका मैसेज ये है कि खुश रहो और संतुष्ट रहो। हमें खुश कैसे रहना है और संतुष्ट कैसे रहना है, इसी बात पर हम चर्चा करेंगे। बातें हमारे काम की इस कार्यक्रम में स्वागत करते हैं जैमिनी जी का, उफ्स ब्रह्मा कुमारी जैमिनी जी का। जैमिनी जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you thank you thank you.
ji, आपने एक मैसेज दिया है हमारे दर्शकों को कि खुश रहो और संतुष्ट रहो। आप अपने जीवन में किस तरह से अपने आप को खुश रखती हैं?
अपने जीवन में हमारा फाउंडेशन है आध्यात्मिक ज्ञान और योग का अभ्यास। हर रोज़ सुबह को हम अपना जीवन, अपना दिन भर सेट करते हैं, दिनचर्या पूरा सेट करते हैं।
जी। जी।
और दिनचर्या में एक तो मुख्य हमारा टाइम टेबल, टाइम टेबल बाहरी रूप में जैसे हम बनाते हैं कि 10 बजे क्या करना है, 11 बजे क्या करना है, वो तो खैर भरता ही जाता है, परंतु मुख्य बात है कि अपने मन का टाइम टेबल।
जी। जी, जी। वो कैसे करना है?
That's right.
जी।
हम अपने मन में किस प्रकार से अपने मन को व्यस्त रखते हैं, कौन सी बातें हम आज अपने मन को सोचने के लिए देंगे और कौन सी बातें हैं जो हम आज अपने जीवन में उसके ऊपर अभ्यास करेंगे।
हम्म। हम्म, मतलब वो आपके टाइम टेबल के हिसाब से सेट रहता है।
That's right. तो हमारे जो मुख्य परमात्मा के महावाक्य है जो हम सुनते हैं, अभ्यास करते, पूरा हमारा जीवन स्पिरिचुअल प्रैक्टिस के ऊपर है, स्पिरिचुअल स्टडी के ऊपर है।
हम्म।
तो हम जो सुबह को हमारा लेसन होता है उसके ऊपर हमारी दिनचर्या, मन की दिनचर्या, मैं कहूँगी मन का टाइम टेबल हम सेट करते हैं।
जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
क्या बातें हमको सोचनी है, क्या नहीं हमको जीवन में लाना है और कौन सी बातें हैं जो हमको प्रैक्टिकली जीवन में व्यवहार में लाना है।
हम्म, तो ये खुश रहना और संतुष्ट रहना दोनों एक ही बात है या दोनों अलग-अलग है?
जब मनुष्य अपने जीवन में तृप्त होता है तो नेचुरली अंदर की जो तृप्ति है, माना कि आज हमको बहुत कुछ है, भौतिक सुख है, तो हम तृप्त रहते हैं।
जी। हम्म।
तो तृप्ति का हम किस प्रकार से मेजरमेंट करते हैं, अंदर की तृप्ति। जैसे मेरे पास सब कुछ है, भौतिक सुख है, कंफर्ट्स हैं, हर एक अनेक प्रकार के सब गैजेट्स है, मेरे पास डिग्री है, पोजीशन है जीवन में, संबंध है अच्छे अच्छे लोगों को मैं जानती हूँ, उनके साथ मेरी पहचान है, पर उनके साथ मेरा संबंध भी है, इन्फ्लुएंस भी है।
जी। जी। हम्म,
तो ये सब बाहरी बातें हैं जीवन के अंदर अनुभव करने की, प्राप्त करने की। जब ये मेरे को मिलता है तो मैं समझती हूँ कि मैं जीवन में तृप्त रहूँगी। परंतु रियल तृप्ति क्या है, अगर मैं इसकी गहराई में जाऊंगी तो ये सब बातें मैंने जो बताई वो आज है कल नहीं है, वो क्षण भंगुर है, लिमिटेड है।
हम्म।
समझो पोजीशन है मेरी, मैं कंपनी की सीईओ हूँ, तो आज मैं हूँ, कल शायद वो स्टेटस मेरा चला जाएगा, ठीक है ना। आज मैं जवान हूँ, कल मैं बुजुर्ग हो जाऊंगी, तो वो भी जो जवानी का नशा है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो वो भी अंदर की जो तृप्ति जिसके आधार से मैं खुश रहती थी वो टेम्पररी है। पर रियली जब आध्यात्मिक रीति से देखा जाए तो अंदर की जो तृप्ति है वो तृप्ति ये है कि मैं अपने को समझूं, मैंने कहाँ तक अपने को जाना है।
मोस्ट इम्पोर्टेंट कि अपने आप को समझना।
करेक्ट, मैंने कहाँ तक अपने को पहचाना है, कहाँ तक मैंने अपने साथ संबंध जोड़ के रखा है। मेरे, मुझे अपने जीवन में क्या प्राप्ति जो होती है वो कौन सी प्राप्ति के आधार से मैं जीवन में आगे बढ़ रही हूँ। क्या मेरी प्राप्ति जो है, जब लोग मुझे देखे और कहे कि ना बहुत अच्छा है, मेरी प्रशंसा हो, मेरी प्रेज करे, या अगर कोई मेरी डेफेमेशन करता है उससे मैं असंतुष्ट बन जाऊँ या मैं मायूसी बन जाऊँ या मेरे जीवन में खुशी गायब हो जाए, क्या ये मेरे जीवन का आधार है खुशी का? ये मेरे जीवन का आधार है तृप्ति का? नहीं। इनफैक्ट मेरे जीवन का आधार और खुशी जो मुझे मिलती है वो तब होती है जब मुझे अंदर की एकदम गहरी खुद के साथ एक तो संबंध है, मैं अपने को जानती हूँ, और साथ-साथ मेरे को जो प्राप्ति करना है वो प्राप्ति मैं अपने को समझ करके फिर मेरी प्राप्ति परमात्मा से है। तो मेरा आधार है, सोर्स है जीवन में प्राप्तियों का, वो है परमात्मा। तो उनके साथ मेरा जब संबंध है, अगर उनको मैं पहचानती हूँ, अपने, अपने को जानने के बाद जब मैंने परमात्मा को अपने जीवन में पहचाना है, उनके साथ मैंने संबंध जोड़ा है, तो उनसे मेरे को जो प्राप्ति का अनुभव होता है वो प्राप्ति मेरे जीवन में कायम रहती है। तो वो रियल तृप्ति है। तो वो तृप्ति होने के कारण अपने जीवन में एक बहुत अनोखी खुशी का अनुभव होता है, संतुष्टि का अनुभव होता है। तो जीवन में खुशी और संतुष्टता दोनों का आपस में बहुत मेल है।
मैं आपकी यहाँ पे थोड़ी सी एक बात काट रही हूँ। आपने बोला जीवन को लेके, ठीक है, हमारा जीवन आया है इतने से इतने समय तक एक टाइम टेबल बना हुआ है, मॉर्निंग से लेके इवनिंग, लेकिन वास्तविक में लोग जीवन नहीं जानते ये जीवन क्या चीज़ है।
जीवन इंग्लिश में हम कहते हैं लाइफ।
जी।
हमारा ये जीवन है जो हम अभी जी रहे हैं, तो हम कैसे जी रहे हैं? लाइफ है, आज हम देखते हैं दुनिया में हर कोई जीवन जी रहा है।
हम्म।
सुबह से रात तक हम देखें तो मनुष्य भी जी रहा है, तो जानवर भी जी रहा है, तो पक्षी पंछी भी जी रहा है, परंतु वो जीवन की जो क्वालिटी है, हमारी जो वैल्यूज़ है जीवन की, वो किस आधार पर है? और वो जीवन की जो वैल्यू है, उस वैल्यू का जैसे महत्व मुझे कहाँ तक है? क्या मैं पहले तो अगर हम मनुष्य जीवन को देखें या जीवन की जब हम बात करते हैं तो हम जीवन कैसे जीते हैं? जीवन में क्या है? जीवन में अपना ब्रेथ है, माना हम जो श्वास लेते वो है, अपने विचार है, विचारधारा है, अपने बोलचाल है, व्यवहार है, अपनी वैल्यूज़ है, कैरेक्टर्स है, ये सब अपने जीवन, ये जीवन को बनाता है।
सांस लेते हैं। हम्म। हम्म।
कैसे फिर हम इसको यूज़ करते हैं, वो हमारी वैल्यू को, जीवन की वैल्यू को बढ़ाता है। समझो समय हम कैसे बिताते हैं, गपशप मार के या इधर की बात उधर करके, या हम किसी और की बातों में चले जाते, अपने को नहीं देखते हैं, माना ऐसे हमने अपना समय को गुजारा। तो ये है हमारा जीवन का एक अंग, समय, श्वास। फिर हमारा जीवन का जो कैरेक्टर्स हम कहते हैं, अपनी कैरेक्टर्स, अपनी जो जीवन में आपस में हम मिल करके किस प्रकार के रहते हैं, हाँ, और हमारी वैल्यूज़।
तालमेल रखना है जी।
तो वैल्यूज़ का भी आधार किस पर है? तो वैल्यू का भी आधार है कि हमने कहाँ तक समझा है अपने को, औरों को भी हमने कहाँ तक समझा है, और हमने ये जो लाइफ हम जी रहे हैं वो कितनी अमूल्य जीवन है या कितना अमूल्य है।
हम्म।
क्या हमने अपना नाप किया है कि कहाँ तक मेरा जीवन अमूल्य बना है, कैसे मैं अपने जीवन के क्षणों को बिता रही हूँ। इसी तो रियली जीवन का आधार पूरा इन बातों पर है जिन बातों को हम रियली ऐसे ही यूज़ कर लेते हैं।
हम्म।
एग्जाम्पल के तौर पर संबंध। संबंध हमारे जीवन का एक बहुत बड़ा मूल्यवान चीज़ है।
जी।
अगर एक बार हम संबंध किसी के साथ बिगड़ता है, उसको बनाने में हमको कितना टाइम लगता है।
जी जी जी।
जैसे कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ आज हम जीवन में प्राप्त करने के लिए परिश्रम करते हैं, उसके लिए हम इतना मेहनत करते हैं, मेहनत से वो प्राप्त हमको होती है। समझो हमारा स्टेटस है या हमारा पोजीशन है जीवन में, या कोई चीज़ हमको लेना है, उसके लिए हम मेहनत कितनी करते हैं। परंतु जब वो चीज़, समझो कोई ऐसी चीज़ है, टूट जाती है, काम नहीं करती है, बेकार हो जाती है, तो उसको फिर हम सोचते हैं अब इसको हम रिप्लेस करते हैं। तो That's right.
दोबारा कैसे?
तो इसी तरह से संबंधों में ऐसे नहीं कर सकते हैं। संबंध को हमको बना के रखना है, जिसके लिए हमको बहुत समझ चाहिए, उसके लिए हमको बहुत वैल्यूज़ चाहिए कि चलो संबंध में छोटी-छोटी बातें हैं, उसको हम देखते हैं कि इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर किसी ने कुछ संबंध में कहा और किया नहीं और उसको मैं हो, होल्ड करके रखूं, तो वो कहाँ तक मेरे को लेके आगे जाएगी। तो इसीलिए छोटी-छोटी अगर बातें होती है संबंध संबंधों में तो हम let go करते हैं, उसको हम अपने दिमाग पर नहीं रखते हैं।
जी।
उसके ऊपर हम जैसे कोई भी प्रकार का जैसे कोई ऐसी बातें होती है जो हम होल्ड करके रखते हैं, इन्होंने ऐसे कहा, ऐसे क्यों किया,
बिल्कुल।
तो हम अपने में ही जैसे स्टबन रहते हैं। तो ऐसा ना बन करके अपना नेचर को हम इजी बना ले, उसको let go करें।
लेकिन कहीं न कहीं एक अटैचमेंट होती है कि नहीं यही मेरा है, एक मतलब जो एक इम्पोर्टेंट रिलेशन होता है, नहीं ये मुझे सहयोग देता है या मैं इसके साथ रहती हूँ या फैमिली मेंबर में, तो उस उसके बारे में क्या कहेंगे? वहाँ पर तो फिर वो अलग ही हो गया ना।
तो एक है कि हम समझो किसी के साथ हमारा जो हम संबंधों की बात कर, करते हैं, तो संबंधों में एक दो के साथ आपस में कभी-कभी जैसे डिफरेंस इन ओपिनियन होता है, परंतु उसका मतलब ये नहीं है कि वो मैं राइट हूँ और मेरे मुझे जैसे चाहिए वैसे ही होना चाहिए, नहीं।
जी, जी। हुँ।
उनका भी ओपिनियन हम सुनते हैं, उनका भी ओपिनियन को हम अगर एक्सेप्ट करते हैं और हमने उनके ओपिनियन के अनुसार भी कुछ कार्य किया, अगर वो राइट है, कोई नथिंग टू लूज, हम कुछ लूज नहीं करेंगे यहाँ पर, हमको और ही अच्छा ही अनुभव होगा, कुछ नया ही अनुभव होगा कि ऐसे करने से ऐसे होता है। कभी-कभी हम अपना पकड़ के रखते हैं तो उसमें क्या है, खींचातानी होता है, स्ट्रेस होता है हमारे संबंध में, टेंशन हो जाता है, अनबनी हो जाती है।
जी। हुँ।
तो इसलिए हमारी दूरी न रहे संबंध में, नज़दीकपना हमारे संबंध में रहे, उसके लिए मुझे कॉन्स्टेंटली देखना है कि मैं जहाँ पर भी गिव इन कर सकती हूँ वहाँ तक मैं करती रहूँ, let go कर सकती हूँ करती रहूँ।
हम्म।
क्योंकि संबंधों में कहते हैं ना झुक झुक मर मर सिक सिक, तो ये करके ही रखना पड़ेगा।
<laughs>
अगर हम झुकेंगे नहीं, अगर हम अपना ही पकड़ के रखेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते, संबंधों में भी वृद्धि नहीं हो सकती है।
नहीं।
तो इसीलिए लाइफ में संबंध का सुख जो है वो भी बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म, यहाँ पे एक बात मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपने बहुत, जैसे आपके एक हमने जो बायो पढ़ा आपका, सादगी भरा जीवन, ये आपने कब डिसाइड किया कि मुझे ये जीवन जीना है?
um, मैंने डिसाइड तो नहीं किया है, परंतु मेरे लिए तो एक एक्चुअली um, अचानक ही, जैसे नहीं हम कहते कि लॉटरी भी अचानक मिलती है, तो रास्ते चलते चलते ये आध्यात्मिक जीवन के बारे में मुझे जानकारी प्राप्त हो गई लंदन में।
जी, जरूर। अच्छा।
ये भी मेरा सौभाग्य है। बहुत छोटी आयु में,
उस टाइम आपकी क्या एज थी?
मैं 19 इयर्स ओल्ड थी और उस वक्त मैं स्टूडेंट भी थी और मैं बैंक में एक्सपीरियंस के लिए नौकरी भी कर रही थी, क्योंकि मुझे भी ये जानना था कि लोगों के साथ हम किस प्रकार से मिल कर के काम करें, क्योंकि वहाँ पर सब अंग्रेज़ होते हैं और उनके साथ मिल कर के चलना, उनके साथ कारोबार करना, वो जैसे अलग ही बात होता है।
जी। हम्म। जी।
हम अकेला अपने आप सब कुछ कर सकते हैं, पर औरों के साथ मिलकर के कोई भी कार्य करना, उसमें अपना अंदर की स्किल्स चाहिए, और वो स्किल्स है वर्च्यूज एंड वैल्यूज़, कि मेरी जो वैल्यूज़ है उसको मुझे शाइन करना है, और अंदर की अपनी जो हम समझते मैं राइट हूँ, वो एक्चुअली समय है कि उसको कॉम्प्रोमाइज़ न करके परंतु उसको हम मोल्ड करें, और औरों से हमको क्या सीखने को मिलता है, तो वो सीखने की भावना।
हम्म।
तो सादगी माना कि मुझे कोई शो पसंद नहीं था
पहले से ही?
पहले से, सिंप्लिसिटी पसंद थी, क्योंकि मुझे आध्यात्मिकता के अंदर से खोज थी। भले लंदन में मैं रही हूँ, हार्ट ऑफ, जैसे कहते हैं ना हार्ट ऑफ लंदन, बाहर भी नहीं पर हार्ट ऑफ लंदन, और मेरे इधर उधर सब कुछ था, थिएटर, सिनेमाज और काफ़ी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है। फिर भी मेरे को इतना भी अट्रैक्शन नहीं था, क्योंकि मुझे यही खोज थी अंदर के कुछ और है, इससे इसके अलावा कुछ और है जीवन में, यही इसमें ही सुख है, वो मैं कन्विंस नहीं हो पाई।
और मुझे अट्रैक्ट ही नहीं करता था कुछ भी बाहर का। और अंदर जाने की बहुत खोज थी, अपने को जानने की बहुत खोज थी और साथ साथ मुझे ये खोज थी कि क्या मैं कभी परमात्मा भगवान के साथ अपना संबंध जोड़ सकती हूँ, क्योंकि मुझे ये मनुष्य का जो जीवन हम जैसे जी रहे हैं, मुझे लगता था कुछ और है, इसके अलावा कुछ और है, तो उसकी मुझे खोज थी अंदर।
क्योंकि आजकल के लोगों को देखा जाए तो नहीं, बस यहाँ से लेके यहीं तक ही सीमित है, या फिर ज़्यादा पैसा कमाना, धन कमाना, अपने आप को और ज़्यादा वो करना, मतलब उन सब चीज़ों में ज़्यादा। लेकिन आपका तो बिल्कुल ही अलग एक रोल रहा है।
That's right.
तो 2007 में एक लंदन में कमेटी हुई थी जो हिंदुओं की।
है कमिटी हिंदू, बारह हिंदू ऑर्गेनाइजेशंस साथ में मिल कर के हम एक कार्यक्रम करते हैं और वो कार्यक्रम है एक्चुअली शुरू हुआ था 2007 और उससे 2007 से लेके आज तक 2020 तक हम साथ में मिलकर के नियरली नाइनटीन इयर्स, एक्चुअली 2007 से ही पहले मैं कहूँगी, परंतु सेवन में जैसे हमारा बहुत ही इन्वॉल्वमेंट हो गया था उसमें, और 12 ऑर्गेनाइजेशन मिलकर के एक बहुत ही बड़ा कार्यक्रम ट्रफाल्गर स्क्वायर जो आइकॉनिक प्लेस है लंदन में, वहाँ पर हम लोग दिवाली करते हैं, जहाँ पर चालीस पचास हज़ार लंदनर्स आते हैं।
अच्छा, अभी भी है। हाँ जी। वो, वो क्या है? हाँ जी।
और उसमें भी खास ये विशेषता है कि हमारे जितने भी कम्युनिटीज़ हैं वहाँ भारत के सब कम्युनिटीज़ हैं, तो सब कम्युनिटीज़ की जो कल्चरल आइटम्स है उनको हम ऑडिशन करते हैं हमारे ग्लोबल कोऑपरेशन हाउस में। बहुत सुंदर ही स्टेज है और ऑडिटोरियम है, सब अपनी अपनी आइटम्स लेके आते हैं, फिर हम ऑडिशन करते हैं, हम चूज़ करते हैं। तो आ, हमारा ये रोल है कि हमको हमको पास करना है कि कौन सी आइटम ठीक रहेगी ट्रफाल्गर स्क्वायर के लिए।
हम्म, उसमें आपका क्या रोल रहता?
पर उसमें भी हम ये देखते हैं कि ड्रेस क्या है उनका, उनके गीत संगीत कैसे हैं और उनकी जो स्टाइल है वो के, किस प्रकार की स्टाइल है, सब में रूहानियत। अगर वो रूहानियत से बाहर है तो हम उसको ना कर दे। समझो उनका ड्रेस
अच्छा नहीं है।
अगर नो it's अगर हमारी मर्यादा पूर्वक नहीं है तो वो हम उस आइटम को जैसे साइड में रख देते हैं।
हम्म, अच्छा।
फिर उनके साथ हम बैठते हैं बच्चों के साथ, यंगस्टर्स हैं सब, और उनको हम बताते हैं। फिर हम उनको कहते हैं आपका ड्रेस को आप ऐसे करो, हम उनको चेंज करने के लिए बोलते हैं।
हम्म,
थोड़ा परिवर्तन करो, वो खुश हो जाते हैं, सब परिवर्तन के लिए शामिल हो जाते हैं, क्योंकि सबको ट्रफाल्गर स्क्वायर में परफॉर्म करना है। ये एक उनके बायो में जाता है कि ट्रफाल्गर स्क्वायर में परफॉर्म करने के लिए आपका स्टैंडर्ड हाई होना चाहिए। तो इसी प्रकार से हमने पूरा लौकिक जैसे एक्सपोजर से हमने पूरा उसको स्पिरिचुअल बनाया और इतना अच्छा लगता है सबको।
जी, आपके परिवर्तन से याद आया, आपके बायो में मैंने ये भी पढ़ा था कि पहले स्व परिवर्तन, फिर हम दूसरों को परिवर्तन कर सकते हैं।
दैट्स राइट. हम एक्चुअली दूसरों को तो परिवर्तन नहीं करते हैं, पर हम खुद को ही परिवर्तन करते रहे या खुद के ही जो विचार हैं, विचारधाराएं हैं, उनको हम चेंज करते रहे और चेंज ऐसे करें कि उनके जैसे कल्याण के लिए हो, मेरे भी कल्याण के लिए पर उनके भी कल्याण के लिए और सोसाइटी के कल्याण के लिए हो, माना सबके बेनिफिट के लिए हो। तो ऑटोमेटिकली अगर मैं अपना विचार को हाई रखूँगी, मैं अपने विचारों को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने दूंगी, तो नेचुरली मेरी सारी जो और बातें उसको फॉलो करती है, समझो बोलचाल है, व्यवहार है और कल्चरल परफॉर्मेंसेस भी है, उसमें भी वो रिफ्लेक्ट करता है, क्योंकि हमारे विचार जो हैं वो हाई हैं। हम ये देखते हैं कि इनका ये जो भी मूवमेंट है, इनका इम्पैक्ट लोगों के ऊपर क्या पड़ेगा, या उनके संगीत के जो शब्द है उनको भी कभी-कभी हमको चेंज करते हैं, क्योंकि उनका भी इम्पैक्ट पड़ता है ना लोगों पर और कम्युनिटी पर।
जी, ज़रूर, ज़रूर।
तो ये इस प्रकार से एक्चुअली सब देखते हैं कि यहाँ से हमारी उन्नति होती है, आत्मा की उन्नति हो रही है, तो इसका बहुत अच्छा ही इम्पैक्ट रहा है।
हम्म। जी, बहुत अच्छी बात आपने बताई, बातें हमारे काम की में, कि आपके जीवन को लेकर अगर हमारे दर्शकों को ये लगता है कि नहीं, मुझे यहीं तक ही सीमित नहीं रहना है, मुझे आगे भी बढ़ना है, ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ चीज़ उसके साथ-साथ एक आध्यात्मिक चीज़ भी हमारे जीवन में बहुत ही मूल्यवान है। आपका ये जीवन अ, देख कर के, साथ में आपकी बातों को समझ कर के मुझे लगता है हमें बहुत आगे बढ़ने की ज़रूरत है। मैं तो यही समझती हूँ आपके जीवन को लेके। बाकी हम आपको दोबारा यही चाहते हैं कि आप हमारे इस कार्यक्रम में आएँ और हमें अपनी बहुमूल्य बातें हमारे काम की हो, है ना? आप यही चाहेंगे ना?
Thank you. यस, या हम यही चाहेंगे कि सब अपने काम की, जो उनके काम की बातें हैं, सबके काम की बातें, वही हम करें ना।
जी ज़रूर। जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद।
ओम शांति।
ओम शांति।
आज हमने सुना बातें हमारे काम की। टाइटल बहुत अच्छा है, बातें हमारे काम की। मुझे उम्मीद है आप ये बातें अपने जीवन में लेके आएंगे और अपने जीवन को आगे बढ़ाएंगे। अगली कड़ी में बातें हमारे काम की में एक फिर से यही कुछ जो अधूरी रह गई हैं बातें, अगली कड़ी में दोबारा इसको जारी रखेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।